Hello everyone, welcome to Adda247 school. मैं राजेंद्र सांखला। बच्चों, इस सेशन में हम कक्षा नाइन्थ की पुस्तक कृतिका भाग एक के अध्याय संख्या दो के लेखक या लेखिका का नाम है, लेखिका है, लेखक तो नहीं है वैसे, आपसे पूछा जाएगा स्लैश में लेखक या लेखिका, ध्यान रखना। तो लेखिका का नाम है बच्चों Mridula Garg. और Mridula Garg जी ने यहाँ mere sang ki auraten एक संस्मरण लिखा हुआ है, उसका पार्ट टू हम यानी कि भाग दो देखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो ध्यान से समझना बच्चों, चोर आ चुका था ना घर में, तो पार्ट टू हम स्टार्ट करने से पहले मैं एक बार पार्ट एक में बता दूं थोड़ा सा कि क्या लिखा हुआ है। तो अब हम आगे कहाँ से पढ़ेंगे, जब बारात में सभी मर्द जात गए हुए होते हैं और घर में जब रात जगह होता है तो दादी वो माँ है जो क्या होता है अपना शोर शराबे से बचकर कमरा चेंज कर लेती है। तो चोर जैसे ही चुपके दबे से यानी दबे पांव से अपने उनके घर में एंट्री मारता है तो दादी की आंख खुल जाती है और दादी को पता भी चल जाता है कि मुँह पे उसके कपड़ा बंधा हुआ है और भांग कमर में भांग बंधी हुई है। तो दादी ने बोला कि कौन है, तो वही एक परंपरागत तरीका होता है चोरों का, तो वो कहता है कि मैं हूँ। तो दादी समझ गई, तो दादी समझ के कहता है ठीक है मुझे पानी पिला दे। फिर वो अंत में घबरा कर कह देता है कि मैं तो चोर हूँ, क्या मैं आपको पानी पिला दूँ? तो वो कहता है कि ठीक है छान करके लाना, तो उसे सब कुछ पता चल जाता है। तो बच्चों इससे पहले हमने जीवन परिचय पढ़ा है, सारांश पढ़ा है, वो आपको समझ में आ गया होगा। फिर हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में अभ्यास प्रश्न पढ़ेंगे इस संस्मरण से संबंधित mere sang ki auraten. और mere sang ki auraten आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि इस पाठ में जो औरतों को केंद्रित में रखा गया है जो लीक से परंपरा से हटकर अपना जीवन यापन करती हैं। और यह सब हमें कहाँ पढ़ने को मिलता है, कृतिका भाग एक पुस्तक है। तो बच्चों कक्षा नाइन्थ पुस्तक का नाम कृतिका भाग एक, अध्याय संख्या दो, लेखिका का नाम क्या है, Mridula Garg. आपसे पूछ लिया जाए mere sang ki औरतों का लेखिका का नाम क्या है या कवि का नाम क्या है, तो ध्यान रखना कौन है, Mridula Garg. तो बच्चों अब हम पढ़ेंगे mere sang ki औरतों का भाग दो। तस्वीर आपको दिख ही रही है। आप अब चोर कहता है ना कि आप चोर के हाथ का पानी पी लोगी, तो वो कहते हैं कहाँ ने रगड़ कर धो लीजियो, पर नाच गाने में लगे हैं, तेरे और भगवान के सिवा कौन धरा है जो पिलाएगा। अब माँ उसे क्या कह रही है, उसके तो मजे ले लिए क्या कि सब नाच गाने में लगे हुए हैं, तो अब तेरे सिवा मुझे पानी और कौन पिलाएगा, तू रगड़ कर उसे धो लीजियो, बस मैं पानी पी लूंगी। भगवान कहीं, भगवान वहीं कहीं उसके बराबर में धरे हैं, यानी कि बताया गया है ना कि उनकी और भगवान से एक बिना एक तार का एक तार जुड़ा हुआ है, जो वो तो जैसे ही मन्नत मांगते हैं उधर से घंटा बजता है कि तथास्तु। तो चोर सोच रहा है, चोर ने भी एक कहावत सुनी हुई थी, तो सोच रहा है कि भगवान वहीं कहीं उसके बराबर में धरे है, यानी धरे यानी बैठा है, धरे यानी क्या होता है, बैठा है।
सुनकर चोर कुछ ऐसा अकबक अकबकाया कि लोटा उठाकर चल दिया। अकबकाया यानी घबरा कर, यानी उसने सोचा कि भगवान उसके आसपास कहीं बैठा हुआ है, सुनकर घबरा गया और घबरा कर लोटा उठाकर चल दिया पानी लाने के लिए। पूरी एहतियात यानी पूरी सावधानी, एहतियात क्या होता है? सावधानी। पूरी सावधानी के साथ पानी भरकर लोटा तो पहरेदार ने धर दबोचा। अब जैसे पानी भरकर लोटा तो पहरेदार ने उसे पकड़ लिया। कुएं पर देख लिया गया था, यानी उसने कहा पहरेदार ने कि कुएं पर देख लिया गया था। तब माजी ने लोटे का आधा पानी खुद पीकर बाकी चोर को पिला दिया और कहा, एक लोटे से पानी पीकर हम माँ बेटे हुए, अब बेटा चाहे तू चोरी कर चाहे खेती। क्या बात है, आधा लोटा खुद पी और आधा लोटा उसे पिला दिया। अब कहती है कि अब एक ही लोटे से पानी पीकर हम माँ बेटे हो गए, अब बेटा चाहे तू चोरी कर ले और चाहे खेती कर ले। अब बेटा भी सुधर जाता है, चोर भी सुधर गया होगा। बेटा बेचारा किस लायक रह गया होगा, बेटा बेचारा जब इतनी बात सुन लेगा तो किस लायक रह गया होगा। सो रोमांचक धंधा छोड़ खेती से लगा। क्या बात है, अरे वाह, मनुष्य का परिवर्तन भी होता हुआ दिखाया गया है संस्मरण ने। यानी चोरी छोड़कर चोरी छोड़कर खेती से लग गया, सालों साल लगा रहा और सालों साल लगा रहा। जब मैंने उसे देखा तो बड़ा भला मानुस बूढ़ा लगा मुझे, डरा डरा हैरान से। यानी Mridula Garg कह रही है कि जब मैंने उसे देखा तो बहुत ही सीधा साधा भला मानुस देखा, वो भी डरा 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 ऐसा बिल्कुल बूढ़ा आदमी हो चुका था वो। अब खानदानी विरासत कहिए या जीवाणुओं का प्रकोप, उन दो सन की बुढ़ियों के बीच में मैं अच्छी फंसी। <laughs> यानी कि उन दो सन की बुढ़ माँ और दादी, और उन दो सन की पूढ़ियों के बीच में अस्सी अच्छी से फंस गई। कौन कह रही है? Mridula Garg. यानी कि तो खानदानी विरासत कहिए या जीवाणुओं का प्रकोप कहिए, दो सन की बूढ़ियों के बीच में मैं एक फंस चुकी हूँ। एक तरफ माजी के चलते अपनी लड़की होने पर कोई हीन भावना मन में नहीं उपजी, दूसरी तरफ नानी के चलते देश की आज़ादी को लेकर नाहक रवानी ही रही। 15 अगस्त 1947 को जब देश को आज़ादी मिली, या कहना चाहिए जब आज़ादी पाने का जश्न मनाया गया, तो दुर्यो-, दुर्योग से मैं बीमार थी। दुर्योग यानी बुरे योग, ऐसा था, ऐसा वो समय था कि उस समय क्या थी, बीमार थी। तो देख लीजिए, ये तो वही ये चोर है, ये चोर है, ये चोर पिला रहा है, ये नहीं, ये तो पकड़ा हुआ है, ये तो चोर है, ये दादी, ये माँ है ही, और ये वो पहरेदार है। देखो पकड़ा हुआ है ना, देखो ऐसे ऐसे देखो पकड़ा हुआ है, देख लो इधर, ये हाथ जा रहा है ना इसका, एक हाथ ये आ रहा है इसका, ये पकड़ा हुआ है ऐसे, ये उंगलियां नहीं है इस प्रकार से देखो, ये रही ना ऐसी उंगलियां, ये रही।
ठीक है, हाँ ऐसे। तो ये दा ये माँ है और ये चोर है और ये पहरेदार है। उन दिनों टाइफाइड खासा जानलेवा रोग माना जाता था, यानी लेखिका बीमार थी, इसलिए मेरे तमाम रोने धोने के बावजूद डॉक्टर ने मुझे इंडिया गेट जाकर जश्न में शिरकत करने की इजाज़त नहीं दी। यानी कि इतने रोग होने के बावजूद मुझे डॉक्टर ने इंडिया गेट के सामने जश्न मनाने का कोई भी इजाज़त नहीं दी है। चूँकि डॉक्टर अपने नाना के परम मित्र थे, और वो डॉक्टर कौन था, नाना का परम मित्र था, और वो साहब थे ही, उनसे ज़्यादा नाना थे, इसलिए हमारे पिताजी जो बात बात पर सत्ताधारियों से लड़ते भिड़ते फिरते चुप्पी साध गए। मैं बदस्तूर रोती कलपती रही, क्या कोई बच्चा इकलौती गुड़िया के टूट जाने पर रोया होगा, और मैं खूब रोई उस समय। मेरी उम्र तब नौ बरस थी। लेखिका कह रही है मैं उस समय नौ साल की थी। इतनी छोटी नहीं कि गुड़िया से बहलती, और इतनी बड़ी नहीं कि डॉक्टरी तर्क नहीं समझती, तर्क समझती, यानी कि इतनी बड़ी भी नहीं हुई थी कि मैं डॉक्टरी तर्क समझ जाऊं, और इतनी बड़ी भी नहीं, इतनी छोटी भी नहीं थी कि मैं गुड़िया से बहल जाऊं या चुप हो जाऊं। तंग आकर पिताजी मुझे ब्रदर्स कारामजोव, तंग आकर पिताजी ने मुझे ब्रदर्स कारामजोव, यानी इसके लेखक प्रसिद्ध रूसी उपन्यासकार दास्तोवस्की हैं, यानी उपन्यास पकड़ा दिया। और पिताजी तंग आकर, क्योंकि मुझे तीन बहनों को और छोटे भाई को लिखने का शौक हो गया था, तो उन्होंने तंग आकर के यह उपन्यास हम मुझे पकड़ा दिया। किताबें पढ़ने का मुझे मिराक था। जो सो जब कुछ देर बाद मैंने देखा कि पिताजी को छोड़कर घर के बाकी सब प्राणी पलायन कर चुके हैं, चुके थे और पिताजी दूसरे कमरे में बैठे अपनी किताब पढ़ रहे थे, तो रोना धोना छोड़कर मैंने भी किताब खोल ली। यानी कि मैंने देखा, मुझे पढ़ने का शौक तो था ही, सो जब कुछ देर बाद मैंने देखा पिताजी को छोड़कर बाकी के सब प्राणी पलायन कर चुके थे और पिताजी दूसरे कमरे में बैठे अपनी किताब पढ़ रहे थे, तो मैंने रोना धोना छोड़कर मैं भी किताब खोल ली। लेखिका तो शौक था लिखने का। एक बार शुरू कर लेने पर उसने मुझे इतनी मोहलत नहीं दी कि दोबारा रोना शुरू करूं या कोई और काम पकड़ूं। उस वक्त ब्रदर्स कारामजोव, इसके लेखक प्रसिद्ध रूसी उपन्यासकार बताई दिया दास्तोवस्की हैं। उस वक्त ब्रदर्स कारामजोव मुझे देने में क्या तुक थी तब मेरी समझ में नहीं आया, यानी उन्होंने मुझे किताब क्यों दी थी तब मुझे समझ में नहीं आया था। किताब कितनी समझ में आई वह अब तक नहीं जानती, क्योंकि उसके बाद इतनी बार पढ़ी कि सारे पाठ आपस में गड़मंड हो गए हैं, सब घुल मिल गया।
कितनी, कितना पहली बार मैं पल्ले पड़ा, कितना पहली बार में पल्ले पड़ा, कितना बाद में कहना मुश्किल है, कितना मुझे समझ में आया पहली बार, दूसरे मुझे कुछ समझ में नहीं आया। पर इतना विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि उसका एक अध्याय जो बच्चों पर होने वाले अनाचार अत्याचार पर था, मुझे पहली बार ही लगभग कंठस्थ हो गया। यानी कौन सा, कि इतना विश्वास हो गया था कि उसका एक अध्याय था जो बच्चों पर होने वाले अत्या अनाचार और अत्याचार पर था, वह पहली बार में ही लगभग कंठस्थ हो गया था, मुझे समझ में आ गया था। उम्र के हर पड़ाव पर मेरे साथ रहा और मेरे लेखन के एक महत्वपूर्ण भाग को प्रभावित करता रहा। जैसे जादू का कालीन, मेरा नाटक नहीं, तीन किलो की छोरी, यानी कि जादू का कालीन मेरा नाटक नहीं, वह तीन किलो की छोरी जैसी कहानियां, वह कठ गुलाब उपन्यास के कई अंश। माँ जी की मन्नत का असर रहा होगा कि मैं ही नहीं, मेरे मेरी चारों बहनें भी लड़की होने के नाते किसी हीन भावना का शिकार नहीं हुई। यानी कहने का तात्पर्य यानी कि हम जो चारों बहनें थी उस समय, तो वैसे पांच हो गई थी, इस समय की बात चारों ही है, लड़कियों नाते किसी हीन भावना का शिकार हम लोग नहीं हुए थे, चारों के चारों बहनें। नानी माँ और परदादी की परंपरा बरकरार रखते हुए लीक पर चढ़ने से भी इनकार किए रही, और लीक पर चढ़ने से हम इनकार किए रही। पहली लड़की जिसके लिए मन्नत मांगी गई थी वह मैं नहीं, मेरी बड़ी बहन मंजूल भगत है। मंजूल भगत भी एक लेखिका है, ध्यान रखना। तो Mridula Garg की बड़ी बहन का नाम क्या है? मंजूल भगत। घर का नाम था रानी, घर का नाम क्या था? रानी, यानी दो दो नाम रख किया उन्होंने, घर का नाम रानी और वैसे मंजूल भगत हिंदी साहित्य में। बाहर का मंजूल, लेखिका अवतार हुआ मंजूल भगत और लेखिका अवतार हुआ मंजूल भगत। क्योंकि लिखना शादी के बाद शुरू किया और अपना नाम बदलकर पति का ग्रहण करने में कोई हीन भावना आड़े नहीं आई, इसलिए पैदाइशी जैन नाम छोड़ भगत बनी और जैन नाम छोड़ करके भगत बन गई, यानी कि मंजूल छोड़ दिया। दूसरे नंबर पर मैं थी और दूसरे नंबर पर कौन थी? मैं, यानी कि लेखिका Mridula Garg. घर का नाम उमा और लेखिका घर का नाम क्या था? उमा, और बाहर का क्या था? मृदुला, मृदुला, और घर का नाम क्या था? उमा। और मंजूल भगत का क्या था घर का नाम? रानी। मैं भी शादी के बाद लिखना शुरू किया, सो बतौर लेखिका नाम चला Mridula Garg. यानी मैंने भी, मेरी बड़ी बहन जो मंजूल भगत थी उसने भी शादी के बाद लिखना प्रारंभ किया था और मैंने भी शादी के बाद लिखना प्रारंभ किया था। मुझे याद है जब हमने लिखना शुरू किया उससे कुछ पहले नारीवाद का चलन हुआ था, यानी जब मैंने लिखना शुरू किया उससे कुछ समय पहले ही नारीवाद का उदय हो गया, नारीवाद का चलन हो गया था। शादी के बाद नाम न बदलने का रिवाज उसी ने चलाया था और उसी ने शादी के बाद नाम बदलने का रिवाज चलाया था।
शादी के बाद नाम न बदलने का रिवाज उसी ने चलाया था। मन्नू भंडारी का हवाला देकर हमने पूछा, हमसे पूछा भी जाता था कि आप लोग इतनी पोंगापंथी घर घुसू क्यों हो? यानी कि मनु भंडारी का हवाला देकर हमसे पूछा जाता था कि आप लोग इतनी पोंगापंथी या घर घुसू क्यों हो, हमसे पूछा जाता था बार बार। नाम क्यों बदला, यानी फिर उनका कि नाम क्यों बदला, क्योंकि उमा और वैसे Mridula Garg, रानी वैसे मंजुल भगत। तो हमारे पास इसका कोई ढंग का जवाब नहीं होता था, हमारे पास ऐसा कोई जवाब नहीं होता, हम कैसे बताएं कि दो दो नाम क्यों हैं। अब भी नहीं है और अब भी नहीं है, पर नाम बदलने से अपने व्यक्तित्व का कोई नुकसान होते मैंने नहीं देखा। नाम बदलने से अपने व्यक्तित्व का कोई नुकसान होते मैंने कभी नहीं देखा, ऐसा लेखिका कह रही है। पूछने को तो पिताजी से लोग यह भी पूछते थे, पांच बेटियों से आपका मन नहीं भरा जो हर बेटी के दो दो नाम रख छोड़े। क्या बात है। यानी लोग कहते पिताजी से कि तेरे पांच पांच बेटियां होगी फिर भी तू एक लड़की के दो दो नाम रख रहा है, फिर भी तू दाफियों को ना के, ऐसे कहते हैं गांव में, इस प्रकार से। मुझसे छोटी बहन का घर का नाम था गौरी और बाहर का चित्रा। ये लो भाई देखो, पहले तो मंजुल भगत, मंजुल भगत और इसका नाम था रानी। फिर आती है Mridula Garg, इसका नाम था उमा। और फिर कौन आती है? गौरी, जिसका नाम मूल नाम क्या था? चित्रा। और बाद में दो जो होंगी ना, उनका नाम एक ही निकाला फिर उन्होंने। वह नहीं लिखती थी लेकिन गौरी नहीं लिखती। तो तीसरी जो मुझसे छोटी बहन का घर का नाम गौरी और बाहर का चित्रा था, वह नहीं लिखती, वो बिल्कुल भी नहीं लिखती थी। उसका कहना है कि वह इसलिए नहीं लिखती क्योंकि घर में कोई पढ़ने वाला भी तो चाहिए। वह कह रही है कि इसलिए मैं नहीं लिखती, घर पर कोई पढ़ने वाला भी तो चाहिए। खैर उसके बाद जब चौथी पांचवी बेटियां पैदा हुई तो पिताजी ने इतनी बात जमाने की इतनी बात जमाने की सुनी कि उनका एक एक नाम ही रखा। तीन बेटियों का दो दो नाम थे, रानी, उमा और गौरी। अब जो चौथी और पांचवी बेटी पैदा हुई उनका एक ही नाम उन्होंने रखा, रेणु और अचला। चौथी का नाम रेणु, पांचवी का नाम क्या था? अचला। पांच बहनों के बाद एक भाई हुआ राजीव, और पांच बहनों के बाद एक भाई हुआ, यानी कितने भाई बहन थे ये? छह भाई बहन थे, पांच बहनें और एक भाई। तो ये नाम देना रेणु और अचला, याद रह जाएगा क्या? बताओ तो। पहली रानी, फिर उमा, फिर गौरी, फिर रेणु, फिर अचला। वैसे नाम ये मंजूल भगत, Mridula Garg और चित्रा, और इनके एक एक नाम थे। और एक भाई हुआ राजीव, वो भी लिखता था।
मजे की बात यह है कि बीच की दो बहनें ही लेखन से बची रही, यानी बीच की जो दो बहनें थी वो लेखन से बची रही। अचला और राजीव फिर उसमें जा फंसे, और अचला और राजीव फिर दो जा फंसे, यानी अचला छोटी छोटी थी और ये छोटा है वही, और बीच की दो बहनें यानी कि तीसरे और चौथे नंबर की बहनें वो नहीं लिखती थी। कौन कौन, एक तो कौन हो गई, एक तो कहते हैं ना कि सभी लिखते रहेंगे तो मैं पढ़ूंगी कौन, तो उसका नाम था गौरी यानी कि चित्रा, और एक थी रेणु, दो हो गई वो। अचला मुझसे आठ साल छोटी, और अचला जो छोटी छोटी बहन थी अचला, वह किससे कितने साल, आठ साल छोटी, और वक्त के बदलाव के लाज रखते हुए अंग्रेजी में लिखती, और अचला किस में लिखती थी, वक्त बदल गया था तो वो अंग्रेजी में लिखने लग गई थी। पर राजीव हिंद फिर हिंदी के हवाले आ गया। फिर राजीव तो लिखता अंग्रेजी में, लेकिन फिर वह क्या, फिर का मतलब यानी पहले अंग्रेजी में, फिर कहाँ से आ गया हिंदी में लिखने के लिए। हम चार लिखते और तमाम खानदान हमें और तमाम खानदान हमें पढ़ता, यानी कि हम चार भाई बहन तो लिखते, पहला और दूसरी यानी कि रानी लिखती और उमा लिखती, यानी मंजुल भगत और Mridula Garg, और फिर लिखती अचला पा, पांचवें नंबर की, फिर लिखता राजीव। चार लिखते और सारा खानदान पढ़ता। मेरी ससुराल में मुझे कोई नहीं पढ़ता, और मेरी ससुराल में मुझे कोई नहीं पढ़ता, Mridula Garg की कहानियों कोई नहीं, नहीं पढ़ता था। इस तथ्य को हजम करने में मुझे काफ़ी वक्त लगा, और इस तथ्य को मुझे हज हजम करने के लिए मुझे काफ़ी समय लग गया। फिर उसके फ़ायदे भी नज़र आने लगे, फिर उसके फ़ायदे भी नज़र आने लगे। कम से कम घर के भीतर तो मुझे हिंदी आलोचना बुद्धि से दो चार नहीं होना पड़ता था, यानी कि मुझे किसी से झगड़ा उगड़ा नहीं करना आता था, ना ही मुझसे कोई करता था। खैर मैं अपनी नहीं उन ए यानी कि उन देवियों की बात कहना चाहती हूँ जो परदादी की मन्नत के नतीज नतीजतन धरती पर आई और लेखक नहीं बनी। यानी कि पहला कारण तो ये जो देवियों की बात कहना चाहती हूँ कि परदादी की मन्नत के नतीजन जो धरती पर आई और लेखक नहीं बनी है, जो बनी उन्हें सांस उन्हें सांस लेने की जरूरत सांस लेने की जरूरत कुछ ज़्यादा हो। समझ में आता है जैसा मेरे पिताजी ने एक बार मंजूर से कहा था। क्या कहा था भी, कोई दम नहीं घुटता, सांस लेने की जरूरत ही ज़्यादा है, यानी कोई दम नहीं घुटता है, सांस लेने की ज़्यादा क्या है, ज़रूरत है। पर यहाँ तो हम सैर तो या पर यहाँ तो हम शेर तो गैर लेखिका बहनें सवा शेर, यानी कहने के तात्पर्य, पर यहाँ तो हम शेर तो गैर लेखिका जो बहनें थी वो सवा शेर थी हम पे ऊपर। चौथे नंबर वाली रेणु का आलम यह था, गर्मी की दोपहरी में स्कूल से वापसी पर जब गाड़ी उसे और उसकी छोटी बहन अचला को बस अड्डे से लेने जाती तो रेणु उसमें बैठती बैठने से इनकार कर देती। उनका कहना था कि यूं थोड़ा सा रास्ता गाड़ी से बैठकर तय करना सामंत शाही का प्रतीक है।
जो शायद था, पर साथ ही पिताजी के अतिरिक्त लाड का भी, और पिताजी भी कुछ ज़्यादा ही प्रेम करते, इसलिए बच्चियों को बस में भेजते और लाते थे। और रसोइयों को रसोई और रसोइये को खाना खिलाकर जल्दी फायरिंग, फायरिंग यानी होता है कार्य से निवृत्त और निश्चित, यानी फायरिंग करने की लाचारी का भी था। माँ तो सब चीज़ों से उदासीन रहती थी, पर पिताजी पर पिता काफ़ी कुड़ते भुनते जब देखते कि अचला गाड़ी में बैठी चली आ रही है और रेणु पीछे पीछे पसीने से तर बतर खरामा खरामा यानी होता है धीरे धीरे, यानी रेणु तो पैदल पैदल आ रही है और अचला गाड़ी में बैठी आ रही है। तो पिताजी को बचपन में एक बार चुनौती दिए जाने पर भी उसने जनरल थमैया को पत्र लिखकर उसका चित्र मंगवा लिया, उनका चित्र मंगवा लिया जो एक मोटरसाइकिल सवार जवान आकर उसके हाथ में दे गया। तो एक बार जब चुनौती दी गई बचपन में तो उसने जनरल थमैया को पत्थर लिखकर उसका चित्र मंगवा लिया था जो एक मोटरसाइकिल सवार जवान आकर उसके हाथ में दे गया था, रेणु के हाथ में। पड़ोस में उसका रुतबा काफ़ी बढ़ गया था। गाड़ी में बैठने के साथ उसे इम्तिहान देने से भी परहेज था, यानी इम्तिहान भी नहीं देती थी वो। स्कूल तो जैसे तैसे पास कर लिया, जब बीए का इम्तिहान देने की बारी आई तो वह अड़ गई, यानी बीए के इम्तिहान नहीं देने गई थी तो तब अड़ गई वो। पहले मुझे समझाओ कि बीए करना क्यों ज़रूरी है, तब मैं इम्तिहान दूंगी, अगर मुझे यकीन आ गया कि हाँ कोई फ़ायदा है, वरना नहीं करूँगी मैं। हमने तरह तरह के तर्क दिए। माँ ने कहा पिताजी से पूछो, पिताजी ने कहा नौकरी कर पाओगी, शादी कर पाओगी, लोग इज्जत से देखेंगे वगैरह वगैरह कहा पिताजी ने। ऐसे बहुत सारे कारण उन्होंने बता दिए, पढ़ना तो अच्छा होता है। कोई तर्क विश्वसनीय नहीं लगा, न रेणु को न खुद उन्हें। आखिर उन्होंने उसी कुतर्क यानी बुआ तर्क का सहारा लिया जो युगों से माँ बाप के काम आता रहा है। कहा बीए करो, क्यों मैं, क्योंकि मैं कह रहा हूं करो। रेणु ने बीए कर तो लिया, पर सिर्फ पिता की खुशी के लिए, यानी पास होने लायक नंबर लाकर। यानी कि अब पिताजी ने कहा कि बीए तो करो, रेणु ने कहा कि मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं बीए क्यों करूं, तो पिता की खुशी के लिए उन्होंने बीए कर लिया। सच बोलने में वह माँ से भी दो कदम आगे है, और सच बोलने में वह माँ से भी दो कदम आगे थी। कौन? रेणु। गनीमत यह है कि आधा समय उसके सच सुनकर लोग सोचते हैं वह मजाक कर रही होगी, इसलिए बिना मेहनत वह लोगों को हंसाए रख लेती थी, और बिना मेहनत किए वह लोगों को हंसाए, लोग सोचते कि यह कहीं मजाक कर रही है, क्यों सत्य बोलने वाले लोगों को मजाक ही दिखता है।
आज भी उसे कोई इत्र भेंट करता है तो वह कहती है नहीं चाहिए, मैं तो नहाती हूँ। यानी कि उन्हें इत्र कोई भेंट करता उपहार देता वो कहते नहीं चाहिए, मैं तो रोज नहाती हूँ। तीसरे नंबर पर चित्रा है। वह कॉलेज पढ़ने तो जाती थी पर खुद पढ़ने से ज़्यादा दिलचस्पी औरों को पढ़ाने में रखती थी। अब तीसरे नंबर कौन है? चित्रा है, ठीक है। पर वो क्या करती है, जो उमा सॉरी गौरी, वो खुद पढ़ने से ज़्यादा दूसरों को पढ़ाने में कुछ ज़्यादा ही दिलचस्पी है उसको, मास्टर नहीं है वो, अध्यापिका। इसलिए इम्तिहान में उसके अंक कम और उसके शागिर्दों के ज़्यादा आते थे, इसीलिए उसके तो खुद के तो कम आते थे और उसके साथ दोस्त थे ना, लड़के लड़कियां, उनके कुछ ज़्यादा ही नंबर आते थे। पर अपने यहाँ सब चलता था। उसकी शादी का वक्त आया तो उसने एक नज़र में लड़का पसंद करके ऐलान कर दिया कि शादी करेगी तो उसी से। अब चित्रा को कोई लड़का पसंद आ गया गौरी को, तो कह रही है कि एक पसंद में उसको पसंद आ गया और कह रही है मैं तो शादी तो करूंगी इसी से। मुश्किल यह थी कि हमारे माँ बाप ही नहीं, खुद लड़का भी उसके निर्णय से वाकिफ नहीं था। और लड़का भी उसके निर्णय से वाकिफ नहीं था, माँ बाप ही नहीं, लड़का भी नहीं था जिसको पसंद कर रही थी। पर उसका कहना था वह जो सोच लेती है करके रहती है। तो उसकी शादी उसी लड़के से हुई और ये भी देखो उसकी शादी फिर उसी लड़के से होती है। कोई मुश्किल पेश नहीं आई, कोई मुश्किल समस्या नहीं आई हमारे सामने। आती क्यों? उसने कहा मैंने पहली मुलाकात में ही उसे बतला दिया था कि मैं जो सोच लेती हूँ होकर रहता है। यानी उसने पहली मुलाकात में ही उसे कह दिया था कि मैं जो सोच लेती हूँ वही मैं करती हूँ, तो ऐसी कोई समस्या हमारे सामने नहीं आई। तो उसने बात आगे खींची ही नहीं। पहली मुलाकात में ही हथियार डाल दिए और उसने पहली मुलाकात में हथियार डाल दिए। हम में सबसे छोटी बहन अचला काफ़ी दिनों तक कुछ कम खिसकी मालूम पड़ती रही। यानी कि अचला जी ना सबसे छोटी, जो अंग्रेजी में लिखती थी, किस में लिखती थी? सबसे छोटी थी और समय के परिवर्तन के अनुसार वो किस भाषा में लिखती थी? अंग्रेजी भाषा में लिखती थी। किस भाषा में? अंग्रेजी भाषा में लिखती थी। पिता का कहना मानकर पहले अर्थशास्त्र किया, फिर पत्रकारिता में दाखिला लिया, ढंग से पढ़ाई की और पास हो गई। कौन? अचला। पहले अर्थशास्त्र किया, फिर पत्रकारिता में दाखिला लिया, फिर ढंग से पढ़ाई करके पास हो गई। फिर पिता की पसंद से शादी भी कर ली और पिता की पसंद से उसने शादी भी कर ली, पर उसके आगे लीक पर नहीं चल पाई, पर उसके आगे लीक पर नहीं चल पाई। घर बार में मन ज़्यादा रुचा नहीं और मंजुल और मेरी तरह उम्र के तीस बरस पार करते ही लिखने का रोग लगा लिया। यानी कि पहले तो लिखती थी अंग्रेजी में, लेकिन फिर शादी के बाद उन्होंने लिखना बंद कर दिया, होगी मजबूरी ऐसी, लेकिन फिर वो लीक पे नहीं चल पाई। मंजुल की तरह इन बड़ी बड़ी जो सिस्टर थी इनकी उसकी तरह, और खुद Mridula Garg की तरह उम्र के तीस बरस पार करने के बाद फिर लिखने का रोग लगा लिया। आपने सुना है ना, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शादी के तीन चार साल बाद पढ़ना शुरू कर देते हैं, तो वही हाल इनका हुआ, लिखना शुरू कर दिया। एक बात हमें एक सी रही, घर बार के परंपरागत तरीके से हमने भले न चल न भले न चलाया हो, उसे तोड़ा भी नहीं, शादी एक बार की और उसे कायम रखा। यानी चाहे हम लीक से ना चले हों, लेकिन फिर भी हमने शादी भले ही एक की हो, सॉरी भले ही परंपरागत तरीके से हमने घर नहीं चलाया, लेकिन फिर भी हमने शादी एक ही की है और उसी पर अडिग रहे हैं हम लोग। चाहे तलाक के कगार पर खड़ी चली हो, पर कगार तोड़ डूबी नहीं। शायद इसलिए कि जैसा मैंने अपने पहले उपन्यास में लिख डाला था कि हम सभी विश्वास करती रही होंगी कि मर्द बदलने से कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं होता। यानी कि पहले इनको पता था कि मर्द सब अधूरे होते हैं। एक यानी कहते हैं ना कि मोहन राकेश जी ने भी एक उपन्यास लिखा था कि आधे अधूरे, इस प्रकार से। तो एक महिला होती है तो उसको सभी वो मर्द जाते हैं वो आधे ही नजर आते हैं। तो ऐसे ही उन्होंने सिद्ध पहले ही कर लिया था कि मर्द बदलने से कोई प्रयोजन, कोई उद्देश्य सिद्ध नहीं होता। घर के भीतर रहते हुए भी अपनी मर्जी से जी लो तो काफ़ी है। शादी के बाद मैं बिहार के ऐसे छोटे कस्बे डालमिया नगर में रही, जहां मर्द औरतें चाहे पति पत्नी क्यों न हो, पिक्चर देख देखने भी जाते तो अलग अलग डब्बों में बैठते। क्या बात है, यानी शादी के बाद बिहार की किस कस्बे में, डालमिया नगर में, जब फिल्म देखने जाते थे ना तो अलग अलग डब्बों में बैठते थे, चाहे पति पत्नी हो चाहे कोई प्रेमी प्रेमिका, मर्द औरत कोई भी हो। मैं दिल्ली से कॉलेज की नौकरी छोड़कर वहां पहुंची थी और नाटकों में अभिनय करने की शौकीन रही थी। मैंने उनके चलन से हार नहीं मानी। ये बात हो रही है मधुला Mridula Garg लेखिका की। साल भर के भीतर उन्हीं शादीशुदा औरतों को पराये मर्दों के साथ नाटक करने के लिए मना लिया। यानी साल भर के भीतर उन्हीं शादीशुदा औरतों को पराये मर्दों के साथ नाटक करने के लिए उन्होंने उन्हें करने के लिए मना लिया गया। अगले चार साल तक हमने कई नाटक किए और अगले चार साल तक हमने बहुत सारे नाटक किए। अकाल राहत कोष के लिए उन्हीं के माध्यम से पैसा भी इकट्ठा किया। वहां से निकली तो कर्नाटक गई के और भी छोटे कस्बे बागलकोट में पहुंची, यानी बिहार के डालमिया और कर्नाटक के बागलकोट में पहुंची। तब तक मेरे दो बच्चे हो चुके, लेखिका कितने बच्चे, दो बच्चे हो चुके थे जो स्कूल जाने लायक उम्र पर पहुंच रहे थे, पर वहां कोई ढंग का स्कूल नहीं था। कहाँ? कर्नाटक के बागलकोट में।
लोगों की राय पर मैंने पास के कैथोलिक बिशप बिशप के दरख्वास्त की कि उनका मिशन वहाँ के सीमेंट कारखानों की आर्थिक मदद से हमारे कस्बे में एक प्राइमरी स्कूल खोल दे। यानी कि लोगों की राय पर मैंने कैथोलिक बिशप से दरख्वास्त की कि उनका मिशन वहाँ के सीमेंट कारखाने की आर्थिक मदद से हमारे कस्बे में एक प्राइमरी स्कूल खोल दे। बिशप से उन्होंने थोड़ा सा क्या किया, अनुरोध किया, दरख्वास्त किया। पहले उन्होंने कहा चूंकि उस प्रदेश में क्रिश्चियन जनसंख्या कम थी इसलिए वे वहाँ स्कूल खोलने में असमर्थ हैं। उन्होंने कहा कि वहाँ क्रिश्चियन जो जनसंख्या है वो बहुत कम है, इसलिए वहाँ स्कूल नहीं खोली जाएगी। गैर क्रिश्चियन बच्चों को भी शिक्षा पाने के लायक सिद्ध करते हुए अपना इसरार या आग्रह जारी रखा। यानी लेखिका ने कहा कि चलो क्रिश्चियन लड़के तो नहीं है लेकिन गैर क्रिश्चियन तो है, उनको तो पढ़ना का पढ़ने का अधिकार है, तो आप अच्छा कार्य करो तो करो ना सभी बच्चों के लिए। तब उन्होंने कहा हम कोशिश कर सकते हैं बशर्ते आप हमें यकीन दिलाएं कि वह स्कूल अगले सौ वर्षों तक चलता रहेगा। यानी उन्होंने कहा कि चलो ठीक है हम कोशिश करेंगे, लेकिन आप मुझे यकीन दिलाओ कि वह अगले सौ वर्षों तक चलता रहेगा। मुझे गुस्सा आ गया। मैंने कहा स्कूल की छोड़िए, किसी के भी बारे में यकीन नहीं दिलाया जा सकता कि वह अगले सौ बरस तक चलेगा। यानी लेखिका कह रहे हैं मुझे गुस्सा आ गया कि मैंने कहा कि ये तो स्कूल है, वैसे हम किसी के बारे में कहें कि वह सौ साल चलेगा तो ऐसे इम्पॉसिबल है। वे भी गुस्सा खा गए और बोले खुदा का लाख शुक्र है बच्चों के न पढ़ पाने की समस्या आपकी है, मेरी नहीं। यानी वो कह रहा है कि खुदा का न वास्ता कि वो समस्या आपकी है, बच्चों की नहीं पढ़ पाने की मेरी नहीं है। बात कड़वी थी पर सौ फीसदी सच थी। बात तो कड़वी थी लेकिन सौ फीसदी सच भी थी। सच के आगे सिर झुकाने झुकाने की हमारी बचपन की आदत थी, और सच के आगे सिर झुकाने की हमारी बचपन की क्या थी, आदत थी। सो मैंने तय किया कि मैं खुद अंग्रेजी हिंदी कन्नड़, अंग्रेजी हिंदी कन्नड़ तीन भाषाएं पढ़ाने वाला प्राइमरी स्कूल वहाँ खोलूंगी और कर्नाटक सरकार से उसे मान्यता भी दिलवाऊंगी। फिर मैंने सोचा कि मैं तीन भाषा पढ़ाकर मैं वहाँ स्कूल खोलूंगी और कर्नाटक सरकार से उसे क्या दिलवाऊंगी, मान्यता दिलवाऊंगी। हाँ, वहाँ के अनेक मेहनती मेहनती और खिसके लोगों की मदद से एक व्रत पूरा हुआ। मेरे बच्चे तथा अन्य अफसरों के बच्चे उसी स्कूल में पढ़े। बाद में अलग अलग शहरों के अलग अलग ख्यात यानी प्रसिद्ध स्कूलों में दाखिला भी पा गए। ऐसे अनेक मौके आए जब मैंने अपने जिद्दीपन के नमूने पेश किए, पर सबसे ज़्यादा उसने मंच पाया मेरे लेखन में, जो शुरू से अब तक की लीक से खिसका और अपनी राह खुद तलाशता रहा क्या लेखन। पर सब कुछ कर लेने पर भी मैं अपनी छोटी बहन रेणु के मुकाबले नहीं पहुंच सकती।
1950 के अंतिम दौर में एक रात दिल्ली में एक साथ 9 इंच बारिश हो गई। दिल्ली की खासियत यह रही है कि थोड़ा पानी बरसते ही वहाँ के नाले पर नालों में बाढ़ आ जाती है, पुलों के नीचे पानी भर जाता है और तमाम यातायात ठप हो जाता है। आज भी ऐसा ही होता है, पहले भी ऐसा ही था, आज भी ऐसा ही है। इस कयामती बारिश के बाद तो सरकारी दफ्तरों के पहले तल्लों पहले तल्लों से फाइल पानी में तैर आई थी। अगली सुबह किसी तरह कोई वाहन सड़क पर नहीं निकल निकला है, यानी कि अगली सुबह किसी तरह कोई वाहन सड़क पर नहीं निकला था। जाहिर है कि रेनू की स्कूल की बस भी उसे लेने नहीं आई और जाहिर है कि रेनू की स्कूल की बस भी उसे लेने नहीं आई। रेनू ने कहा कोई बात नहीं, मैं पैदल चली जाऊंगी। रेनू ने कहा, रेनू का आदत थी पैदल जाने की। सबने समझाया स्कूल बंद होगा मत जाओ। उसने कहा आपको कैसे पता? इस सवाल का माकूल यानी मुनासिब अच्छा जवाब किसी के पास नहीं था। यानी जब उन्होंने रेनू से कहा कि स्कूल बंद होगा आप स्कूल मत जाओ, तो उन्होंने कहा कि आपको कैसे पता, आप कैसे कह सकते हैं स्कूल बंद है। हमारे यहाँ फ़ोन ज़रूर लगा हुआ था और हमारे यहाँ फ़ोन, लेखिका घर फ़ोन लगा हुआ था। स्कूल में भी रहा होगा पर बारिश के चलते वह ठप पड़ा हुआ था। तो रेनू अकेली पैदल स्कूल चल पड़ी और रेनू तो आदत थी, चल पड़ी। गनीमत यह थी कि बारिश एकमुश्त बरस की बारिश एकमुश्त बरस लेने के बाद थम गई थी, यानी कुछ समय बाद थम गई थी। सड़कों पर पानी था पर और बरस नहीं रहा था। तो रेनू दो मील पैदल चलकर स्कूल पहुंची। दो मील था स्कूल, घर से स्कूल। जैसा हमने कहा था वह बंद था और जैसा हमने कहा था वह स्कूल क्या था, बंद था। चौकीदार रेनू को देख दंग रह गया, पर रेनू को कोई मत मलाल नहीं हुआ। वह वापस दो मील चलकर घर पहुंच गई। सबने कहा था, हमने पहले ही कहा था। उसने कहा स्कूल बंद था तो मैं वापस आ गई, इसमें आपका कहना कहाँ से आ गया? यानी कि वो किसी की बात नहीं मानती थी। सोचती हूँ कैसे रोमांच का अनुभव हुआ होगा उसे उस दिन। जगह जगह पानी से लब लब करते सुनसान शहर में निचाट अकेले अपनी धुन में मंजिल की तरफ चलते चले जाना। जब धुन होती ना, इंसान कोई भी कार्य करने को तैयार हो जाता है और वह कार्य पूरा करके ही। देखो दो मील वह बच्चे गई और दो मील आई, फिर उसे कोई आश्चर्य नहीं हुआ कि यह कौन सा आश्चर्य की बात है। सच अकेलेपन का मजा ही कुछ और है। और यह है होता है आपका mere sang ki auraten लिखा हुआ Mridula Garg के द्वारा। यानी कि कहने का तात्पर्य क्या है बच्चों, कहने का तात्पर्य यहाँ यह है कि किस प्रकार से एक लड़की या एक औरत किस प्रकार से अपने अपने घर परिवार समाज की लीक से हटकर किस प्रकार से जी सकती हैं, यह सब उन्होंने अपने परिवार के बारे में बताया। और अपने परिवार में ही दादी नानी, नानी को तो उन्होंने शुरू से देखा ही नहीं था क्योंकि माँ की शादी हुई तभी वह पहले मर चुकी थी। तो बस इसमें महत्वपूर्ण तो एक है, पांचों बहनों का नाम याद रखना है। रानी सबसे बड़ी, मंजूल भगत था उसका नाम, फिर आती है लेखिका। लेखिका का नाम क्या था अभी बताइए जल्दी से। रानी तो वो थी, ठीक है, और उमा चित्रा थी, एक रेणु और एक अचला, एक राजीव भाई था सबसे छोटा। अब बचा Mridula Garg. अब कौन बताएगा Mridula Garg का बचपन का यानी घर का नाम क्या था? तो आप लोगों से ये प्रश्न मैं छोड़ता हूँ, आप लोग कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। वैसे आप आ चुका था और आपको मैंने दो चार बार बताया भी था, ठीक है। तो ये जो संस्मरण था ये समाप्त होता है। तो बच्चों उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छा समझ में आया, आया, आ गया होगा। इसी प्रकार हमारे सेशन के साथ जुड़े रहिएगा। धन्यवाद, थैंक यू सो मच।